हेलो गाइस, यहाँ पर Lenovo के Legion 5 मार्केट में लॉन्च होने के बाद यहाँ पर एक कंपटीशन सा क्रिएट हो गया Asus के A15 और A17 के साथ। बेसिकली यहाँ पर A17 A15 तो एकदम इक्वली सेम है, तो मेनली यहाँ पर कहा जा सकता है कि Asus के A15 और Lenovo के Legion 5 में आप लोगों के लिए कौन सा बेस्ट होने वाला है। बहुत ही धांसू स्पेसिफिकेशन के साथ दोनों ही लैपटॉप आते हैं, एकदम सेम सेम स्पेसिफिकेशन ही है दोस्तों, लेकिन कुछ कुछ यहाँ पर डिफरेंस भी आपको देखने को मिल जाता है। और आपके नीड के अकॉर्डिंग, आपके बजट के अकॉर्डिंग कौन सा लैपटॉप यहाँ पर सही रहेगा जब भी ये लैपटॉप इंडिया में लॉन्च हो जाएंगे, उसी को लेकर आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दोस्तों। लेकिन चैनल पर अगर आप नए हैं दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास में जो बेल आइकन आपको मिल जाता है उसको क्लिक करके ऑल पर क्लिक कीजिएगा ताकि फ्यूचर में मैं आपको ऐसे ही वीडियोस देते रहूँ। यहाँ पर दोस्तों इस तीनों ही लैपटॉप के यहाँ पर स्पेसिफिकेशन से अगर हम लोग पहले शुरुआत करें, तीनों ही नहीं, यहाँ पर मेनली मैं कहूँगा यहाँ पर दो ही लैपटॉप होंगे, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पर एट टफ के सेवनटीन को भी ऐड किया हूँ ताकि आपको इनमें भी जो डिफरेंस है वो समझ में आ जाए। तो सबसे पहले प्रोसेसर की बात करूँ दोस्तों तो एकदम लेटेस्ट यहाँ पर AMD का 4000 का सीरीज़ का यहाँ पर आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि आपकी बार यहाँ पर six core and twelve threads यहाँ पर Ryzen 5 में आपको देखने को मिलेगा और 16 थ्रेड्स एंड 8 कोर्स यहाँ पर Ryzen 7 में मिलेगा। तो परफॉर्मेंस के मामले में ये प्रोसेसर एकदम इंटेल के i9 को यहाँ पर बीट करने के लिए एकदम बनाया गया है। और उसी के साथ यहाँ पर आपको ग्राफिक्स कार्ड के भी अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पर अप टू 2060 Legion 5 और A15 में यहाँ पर बताया जा रहा हो सकता है, और A17 में सिर्फ आपको यहाँ पर 1660 Ti का ऑप्शन मिलेगा। तो ग्राफिक्स कार्ड के मामले में तो ये सब आपको डिफरेंस देखने को मिल ही जाएगा। और अब यहाँ पर जो डिफरेंस शुरू होता है दोस्तों ये दोनों ही लैपटॉप में, वो यहाँ पर सबसे पहले आपके नज़र में यहाँ पर आएगा डिस्प्ले। यहाँ पर रियल लाइफ में देखा गया है दोस्तों, यहाँ पर Asus का A15 में वैसा आपको डिस्प्ले का मतलब जो एस आर जी बी कहा जाता है वो आपको उतना अच्छा नहीं मिलेगा। तो आप अगर यहाँ पर एक कंटेंट क्रिएटर है दोस्तों, यहाँ पर आप अगर वीडियो एडिटिंग करते हैं, फोटो एडिटिंग करते हैं, तो यहाँ पर आपको जो एस आर जी बी का सपोर्ट है दोस्तों वो उतना बढ़िया यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर Legion के 5 में यहाँ पर आपको ऑन पेपर तो बहुत ही बढ़िया स्पेसिफिकेशन के साथ बताया जा रहा है, लेकिन कितना अच्छा यहाँ पर आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा वो तो रियल लाइफ के रिव्यूज़ में ही हम लोगों को समझ में आएगा। और इसीलिए एट Asus के 15 और 17 में यहाँ पर उतना ज़्यादा यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशन में मेंशन नहीं किया गया है डिस्प्ले के बारे में, लेकिन Legion के 5 में यहाँ पर बहुत से यहाँ पर रिस्पॉन्स रेट यहाँ पर एस आर जी बी का बताया जा रहा है। तो हम लोग आशा करेंगे कि Lenovo यहाँ पर डिस्प्ले के मामले में Asus A TUF A15 से अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पर लुक्स के मामले में भी प्रोफेशनल सा लुक लगता है यहाँ पर Lenovo का Legion 5 भी और ए टफ भी, लेकिन कंटेंट क्रिएटर के लिए यहाँ पर may be Legion 5 best option हो सकता है दोस्तों। नेटवर्क के मामले में यहाँ पर दोस्तों आपको वाईफाई का जो वर्जन है यहाँ पर आपको Asus A TUF में थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। वहीं यहाँ पर Lenovo Legion 5 आपको वाईफाई 6 प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पर आप Asus A15 में भी यहाँ पर बताया जा रहा है कि यहाँ पर अंडर the hood आपको ऑप्शन दिया गया है कि आप लोग वहाँ पर अपग्रेड कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर प्री बिल्ड यहाँ पर मिल के आता तो और भी अच्छा रह सकता, लेकिन यहाँ पर वाईफाई के मामले में Legion 5 यहाँ पर बाजी मार जाता है। रैम के मामले में बात करें दोस्तों तो ये तीनों ही लैपटॉप आप जब इसको बाई करने जाएंगे तो यहाँ पर आपको सिक्सटीन जी बी तक का ऑप्शन मिलेगा कि आप लोग यहाँ पर सिक्सटीन जी बी का रैम के साथ इसको परचेस कर पाए। तो तीनों ही लैपटॉप में आपको अप टू सिक्सटीन जी बी तक का यहाँ पर परचेस का ऑप्शन मिल जाएगा। स्टोरेज में भी आपको S S D, H D D यहाँ पर दोनों ही मिलेगा। लेकिन यहाँ पर अगर आपको एक बैटरी बैकअप अच्छा वाला लैपटॉप चाहिए तो यहाँ पर अगेन ए TUF A15 यहाँ पर जीत जाएगा, क्योंकि Lenovo के Legion 5 में मुझे लगता नहीं है कि उतना अच्छा आपको यहाँ पर बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। फोर सेल्स का बैटरी है, तो एट्टी वाट्स का है और ये टफ में नाइन्टी वाट और फोर्टी एट वाट का आपको मिल जाता है। तो बैटरी लाइफ विदाउट प्लगइन भी यहाँ पर A15 में बताया जा रहा है कि दो आवर्स का आराम से खेल पाएंगे। और ये सभी चीज़ें यहाँ पर जो आसूस प्रोवाइड कर रहा है यूएस में, यहाँ पर ट्रिपल नाइन डॉलर्स में सबसे लोअर वेरिएंट यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर ट्रिपल वन नाइन में यहाँ पर डॉलर्स में आपको उससे थोड़ा ऊपर जो कि R T X sixty T I के साथ आता है और ए एम डी का राइजन फाइव के प्रोसेसर के साथ यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। और उसके बाद एकदम सबसे हाईएस्ट वेरिएंट जो आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी के साथ आता है राइजन फाइव, वहाँ पर वो वहाँ पर डॉलर्स हो जाते हैं करीब करीब यहाँ पर साढ़े तेरह सौ डॉलर्स। तो यहाँ पर इंडिया में कन्वर्ट करेंगे तो A15 यहाँ पर सबसे लोअर वेरिएंट अंडर एट्टी के, Asus TUF A17 under ninety के और Lenovo Legion 5 under sixty के। तो यहाँ पर अगर बात करें सबसे चीपर प्राइस यहाँ पर Lenovo Legion 5 ही दे रहा है। सो बजट के मामले में यहाँ पर Lenovo ही बाजी मार जाता है और अंडर सेवेंटी फाइव के में अगर Lenovo यहाँ पर लॉन्च कर दे इंडिया में तो बहुत ही बढ़िया होगा। और दोस्तों उसी के साथ अगर मेरा पिछला वीडियो आपने देखा हो तो मैं एक मिस्टेक कर दिया था, यहाँ पर Lenovo का सेवन आई का प्राइसिंग मैंने आपको गलती से इलेवन नाइन्टी नाइन यहाँ पर बता दिया था, लेकिन वो फिफ्टीन नाइन्टी नाइन होगा जो कि करीब करीब एक लाख तेईस हज़ार के करीब है। तो उसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मैंने आपको गलत प्राइसिंग बता दिया था, थोड़ा वहाँ पर मिस्टेक हो गया था मुझसे, तो उसके लिए सॉरी दोस्तों। और बाकी यहाँ पर डिज़ाइन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर दोनों ही लैपटॉप यहाँ पर प्लास्टिक बिल्ड के साथ आते हैं। दोनों ही लैपटॉप में आपको यहाँ पर आठ जी बी लाइटिंग का भी सपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर सबसे बढ़िया यहाँ पर आठ G B lighting A fifteen में देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर रियल लाइफ में देखेंगे कि कौन सा लैपटॉप में आपको क्या कैसे अच्छे फीचर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन ऑन पेपर तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोनों ही लैपटॉप अच्छा है। और अब की बार Lenovo यहाँ पर आपको वेबकैम एकदम टॉप में दे दिया है, तो यहाँ पर आप जब भी यहाँ पर लिड को ओपन करने जाएंगे तो यहाँ पर आपको कोई मुश्किल नहीं होगा लिड को उठाने में। तो ये बहुत ही बढ़िया यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पी का वेबकैम है, तो यहाँ पर डिसेंट से यहाँ पर वेबकैम भी आपको मिल जाएगा। तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर आपको अच्छे ही मिलेंगे AMD के इस लैपटॉप में। तो ये दोनों ही लैपटॉप AMD के प्रोसेसर के साथ आते हैं और बहुत ही बढ़िया यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस दोनों ही देने के बात कर रहे हैं। लेकिन प्राइसिंग के मामले में यहाँ पर यूएस में A15 यहाँ पर थोड़ा सा हायर हो जा रहा है। अब अभी तक तो यहाँ पर A15 आराम से चल रहा था, लेकिन अब Lenovo के आने के बाद यहाँ पर कंपटीशन क्रिएट हो गया है। और आशा करेंगे यहाँ पर इंडिया में भी Lenovo इतना ही एग्रेसिव प्राइसिंग के साथ इसको लॉन्च करे और हम सभी इंडियन कंज्यूमर को यहाँ पर खुश कर दे। तो यही कुछ यहाँ पर दोस्तों ये लैपटॉप का कंपैरिजन का वीडियो है। अगर आप यहाँ पर एक कंटेंट क्रिएटर है तो यहाँ पर आपको Lenovo Legion बेटर लगेगा, और यहाँ पर आप अगर गेमर है तो A15 आपको बेटर चॉइस लगेगा। तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। मैं आशा करता हूँ मैं आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर कर पाया हूँ और आपके बजट के अकॉर्डिंग कौन सा लैपटॉप यहाँ पर बेटर है।
तो यहाँ पर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कोई डाउट है कि नहीं, और आपको कैसा ये वीडियो लगा लाइक के माध्यम से मुझे बताएं। और चैनल पर अगर नए दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे Facebook Page में आके मुझे कॉन्टैक्ट करके उससे कोई प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।